तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं आज के पंचांग की तो चलिए अब आपको बताते हैं आज के महा उपाई के बारे में आज का महा उपाई है आज खीर बना कर छट पर रखें फिर सुभे इसे ग्रहन करें तो चलिए फ्रेंड सब बात करते हैं राशी फल की, राशी फल में सबसे पहली राशी है मेश यानी एरीज मेश राशी वालों आज कारे स्थल में आपको मेहनत करनी पड़ेगी इस राशी के वकीलों के लिए आज का दिन बहतरीन है कोई जरूरी केस आपके पक्ष में रहेगा विवाहितों के लिए भी आज का दिन बढ़िया है व्रिश राशी वालों आज बिजनेस में लाब मिलेगा जीवन साथ ही किसी रोमांचक जगह पर घूमने का प्रोग्राम बना सकते हैं पारिवारिक समारों का हिस्सा बन सकते हैं छातर अपनी स्ट्रीम बदलने के बारे में सोच सकते हैं मिठुन राशी वालों आज आपको अधिक मेहनत करनी पड़ेगी, बिरोजगारों को आज जौब की टेंशन सता सकती है, इस राशी के जो लोग बिल्डर्स हैं उनके लिए आज का दिन पायदा देने वाला है, आपका लव मेट आप से प्यार का इजहार कर सकता है, करक राश राशी वालों आज आपको आफिस में नई जिम्मेदारियां मिल सकती है, स्टूडेंट्स को पढ़ाई में कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, किसी पुराने मित्र से सोशल मीडिया पर आपकी बात हो सकती है, बड़े बुदुर का आशिरवाद लेना कारगर साबित होगा, आ आज आपको हलका सकोल्ड महसूस हो सकता है, कन्या राशी वालों आज आपका मनसक रातमक रहेगा, लव मेट के साथ किसी पार्टी में जा सकते हैं, आपका पूरा दिन मौज मस्ती में बीतेगा, इस राशी की महिलाओं को कोई सर्प्राइस मिल सकता है, तुला राशी वाल आज आपका दिन अच्छा रहेगा दोस्तों के साथ आउटिंग कर सकते हैं नए लोगों से मुलकात होगी समाज में आपका रुतबा बढ़ेगा आज बाहर के खाने से बचें सेहत खराब हो सकती है धनुराशी वालो आज किसी काम से दोस्त के घर जा सकते हैं आप विवाहित लोगों के दिन बेहत खास हैं विवाह के अच्छे प्रस्ताव मिल सकते हैं जीवन साती के साथ अच्छा समय बिताएंगी आज आपको आँखों से संबंधी कोई समस्या हो सकती है मकर राशी वालो आज का दिन सामाने रहेगा घरी लुकारों में व्यस्त रहेंगे पारिवारिक सुख में व्रिधी हो सकती है करियर को लेकर उतार चड़ाव की स्थितियां देखने को मिल सकती है कुम राशी वालो आज आप को किस्मत का पूरा साथ मिलेगा धनलाप के साथ खुशियों का आगमन भी होगा विवाहितों के लिए दिन अनुकूल है घुटनों के दर्द परिशान कर सकते हैं मीन राशी वालो आज आप की आर्थिक स्थिती मजबूत हो सकती है पैसो के लेंदेन के लिए दिन अच्छा है काम के सिलसले में यात्रा करनी पड़ सकती है जीवन साथ ही का भर पूर सहयोग मिलेगा